हेलो, Hasan Law Study में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं CPC में यानी सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 में जो प्राड्न्याय का सिद्धांत धारा 11 में दे रखा है। पिछले वीडियो में मैंने इस सिद्धांत की परिभाषा बताई थी और जो उसमें धारा 11 में 8 स्पष्टीकरण दे रखे है उसके बारे में चर्चा की थी। आज इस सिद्धांत के आधार के बारे में चर्चा करेंगे। तो प्राड्न्याय के सिद्धांत के आधार के आधार CPC में अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल नीचे रेड बटन दबाकर अभी सब्सक्राइब कर लें, बिल्कुल निःशुल्क है। मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी किया करें। पहला आधार है मुकदमेबाजी का अंत। मुकदमेबाजी का अंत पहला आधार है इस सिद्धांत का, मुकदमेबाजी का अंत। इससे क्या होता है? मुकदमेबाजी का अंत होता है। ये राज्य का कर्तव्य है कि वह ये देखे कि मुकदमेबाजी को बढ़ावा नहीं दिया जाना चाहिए, बल्कि उसे समाप्त किया जाना चाहिए। तो इससे मुकदमेबाजी का अंत होता है। अगर ये सिद्धांत रेस जुडिकेटा का जो सिद्धांत है, इससे मुकदमेबाजी का अंत होता है। दूसरा इसका आधार है दोहरे वाद से सुरक्षा। दोहरे वाद से सुरक्षा, दोहरे वाद से सुरक्षा भी मिलती है। इस सिद्धांत का दूसरा मुख्य आधार दोहरे वाद से सुरक्षा है। किसी व्यक्ति पर एक ही वाद कारण के लिए दो बार वाद नहीं लाया जा सकता या नहीं लगाना चाहिए। हमारे संविधान में भी दोहरे खतरे से सुरक्षा के रूप में भी सिद्धांत प्रतिपादन किया गया है। संविधान में भी इसका प्रावधान है इसे रोकने का। तीसरा आधार है न्यायालय के विनिश्चय को सही एवं अंतिम बनाना। न्यायालय के निर्णय को निर्णय को सही व अंतिम बनाना, ठीक, अंतिम बनाना। किसी न्यायिक विनिश्चय का सही होना स्वीकार किया जाना आवश्यक है। ठीक, जब तक सही निर्णय नहीं होगा तब तक वो स्वीकार नहीं होगा। इस सिद्धांत में राज्य का हित, व्यक्तियों का हित और न्यायालयों के हित की सुरक्षा की गई है। तीन तरीके के हित हैं, राज्य का हित, ठीक, राज्य का हित, व्यक्तियों का हित, व्यक्तियों का हित, और तीसरा है न्यायालयों के हित, न्यायालयों के, के हित। ये तीन हित इस सिद्धांत में छिपे हैं आधार में। गुलाम अब्बास और अन्य का मामला जो है, गुलाम अब्बास बनाम उत्तर प्रदेश राज्य के मामले में, गुलाम अब्बास बनाम उत्तर प्रदेश राज्य के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था? सुप्रीम कोर्ट ने दो मुख्य उद्देश्य बताए हैं इसके, इस सिद्धांत के दो मुख्य उद्देश्य बताए रेस ज्यूडिकेटा के। कहा है मुकदमेबाजी का अंत और दूसरा है दोहरे वाद से सुरक्षा, पक्षकारों की दोहरे वाद से सुरक्षा। ये दो बातें इस केस में भी सुप्रीम कोर्ट ने कही। एक केस और है, शिवदास सिंह बनाम दरियाब कुमार, दरियाब कुंवर, शिव, शिवदास सिंह, शिवदास सिंह वर्सेस दरियाब कुंवर। अच्छा, इस मामले में देखिए क्या कहा, इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो प्राण न्याय है वो सुविधा एवं प्रक्रिया का नियम है, पूर्ण न्याय का नहीं। ये सुविधा प्रक्रिया का नियम है, पूर्ण न्याय का नहीं है, पूर्ण न्याय का नहीं। ये बात इस केस में कही गई है। अब इस सिद्धांत के तत्व देखिए, तत्व देखिए अब इसके सिद्धांत के तत्व। ठीक, इसके जो तत्व हैं, पहला तत्व है पूर्ववर्ती एवं पश्चातवर्ती वाद का होना। पूर्ववर्ती होना पहले, ठीक, तथा पश्चातवर्ती उसके बाद का, पश्चातवर्ती बाद का होना, बाद मतलब मामले का होना। ठीक, जो प्राण न्याय के लिए दो वाद का होना आवश्यक है, पहला है पूर्ववर्ती वाद, दूसरा पश्चातवर्ती वाद। धारा 11 के स्पष्टीकरण एक के अनुसार पूर्ववर्ती वाद का, पूर्ववर्ती वाद वह वाद है जो प्रश्नगत वाद के पूर्व ही निर्णीत किया जा चुका है। मतलब जो वाद इस समय आया हुआ है इससे पहले निर्णीत हो चुका है, चाहे वह उससे पूर्व संस्थित किया गया हो या बाद में किया गया हो। दूसरा है प्रत्यक्षता एवं सारता विवाद होना। प्रत्यक्षता या सारता, विवाद होना, ये दूसरा तत्व है। इसमें क्या बताया गया है कि इस सिद्धांत के लिए ये आवश्यक है कि पूर्ववर्ती और पश्चातवर्ती दोनों वादों के विवाद के विषय प्रत्यक्षता और सारता एक ही होने चाहिए। मतलब अगर किसी भी मामले में कोई इशू है, कोई विवाद का जो बिंदु है, वो प्रत्यक्ष रूप से या सारता रूप से एक ही होना चाहिए। वे वास्तविक रूप से या आणविक रूप से होने चाहिए, ये आवश्यक है। तीसरा तत्व है दोनों वादों में उन्हीं पक्षकारों या उनके अधीन दावा करने वाले पक्षकारों का होना। दोनों वादों में उन्हीं पक्षकारों, दोनों वादों में, दोनों वादों में उन्हीं पक्षकारों का का या उनके अधीन दावा करने वाले पक्षकारों का होना। यह सिद्धांत तभी लागू होगा जब पश्चातवर्ती वाद में वही पक्षकार हो या ऐसे पक्षकार हो जिनके अधीन वे या उनमें से कोई दावा करते हो जो पूर्ववर्ती वाद में हो। ये शर्त एवं अंग्रेजी सिद्धांत पर आधारित है कि निर्णय एवं डिक्रियां केवल पक्षकारों एवं संसर्गियों पर लागू होती हैं, यानी पक्षकारों पर लागू होती हैं। किसी पक्षकार के अधीन दावा करने वाले व्यक्ति को, किसी पक्षकार के अधीन दावा करने वाले व्यक्ति को संसर्गी कहा जाता है। आज की इस वीडियो में मैंने चर्चा की न्याय के सिद्धांत के आधार के बारे में और उनके तत्व के बारे में। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जुड़े रहिए Hasan Law Study के साथ।